अगर आपको खांसी की शिकायत रहती है, चाहे आपकी खांसी कुछ दिन से हो या बहुत पुरानी हो, तो आज इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया नुस्खा बताने वाला हूँ, एक ऐसी Home Remedy बताने वाला हूँ जिसको अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो आपकी पुरानी से पुरानी खांसी बहुत ही तेज़ी के साथ और बहुत ही आसानी से ठीक होने लगेगी। ये नुस्खा जो आज मैं आपको बताऊंगा ये सूखी खांसी और कफ वाली खांसी दोनों ही में इफेक्टिव है और आपको बहुत ही बढ़िया रिजल्ट्स देती है। अगर आप तरह तरह की दवाइयों को इस्तेमाल करते करते थक गए हैं, कफ सिरप पीते पीते आप थक चुके हैं, तो एक बार इस नुस्खे को ज़रूर ट्राई करना। I am sure कि आप इससे डिसअपॉइंट नहीं होंगे और आपको रिजल्ट्स बहुत ही बढ़िया मिलेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं। मेरा नाम डॉक्टर सलीम है और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Healthy Hamesha। दोस्तों, खांसी का ये नुस्खा जो आज हम बनाने वाले हैं ये आप बड़ों को भी दे सकते हैं और बच्चों को भी इस्तेमाल करवा सकते हैं। इसको बनाने के लिए आपको सिर्फ पाँच इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत पड़ेगी और ये पांचों इंग्रेडिएंट्स आपको आराम से अपने किचन में मिल जाएंगे। सबसे पहली चीज़ जो आपको इसमें चाहिए वो है काली मिर्च यानी ब्लैक पेपर। दोस्तों, काली मिर्च जो होती है इसके अंदर एक्सपेक्टोरेंट प्रॉपर्टीज़ होती हैं। एक्सपेक्टोरेंट प्रॉपर्टी का मतलब होता है कि आपके सीने के अंदर जमा जो कफ होता है, बलगम जो चिपक जाता है आपकी सांस की नालियों में, उसको ये पतला करके साफ करके बाहर निकालने का काम करती है, जिससे आपकी सांस की नालियाँ साफ होती हैं, इन्फेक्शन दूर होता है और आपकी खांसी को कम करने में आपको मदद मिलती है। दूसरी चीज़ जो इसमें आपको इस्तेमाल करनी है वो है काला नमक। काला नमक सभी तरह की रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स में आपको फ़ायदा देता है। काला नमक सूखी खांसी को भी कम करता है और बलगम वाली कफ वाली खांसी में भी आपको काफ़ी ज़्यादा आराम देता है। ये बेसिकली आपके सांस की नालियों को रिलैक्स करने का काम करता है, क्योंकि अक्सर क्या होता है जब आपको पुरानी खांसी होती है तो उसकी वजह से आपकी जो सांस की नालियाँ होती हैं, ब्रोंकाई होते हैं, वो कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाते हैं, उनमें जकड़न पैदा हो जाती है। तो काला नमक इस जकड़न को दूर करता है, उसे रिलैक्स करता है सांस की नालियों को, और उसकी वजह से आपको सांस लेने में भी आराम होता है और आपकी खांसी भी कम होने लगती है। तीसरी चीज़ आपको चाहिए अजवाइन। अजवाइन भी आपके चेस्ट कंजेशन को दूर करने के लिए और खांसी ज़ुकाम को ठीक करने के लिए बहुत ही बढ़िया चीज़ है। इसके अलावा आपको चाहिए हरी इलायची यानी छोटी इलायची। छोटी इलायची के अंदर कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो कि आपके थ्रोट इन्फेक्शन को दूर करती है, आपके चेस्ट को सूद करती है, चेस्ट के अंदर जो बलगम जम जाता है उसको ठीक करती है और आपको खांसी ज़ुकाम में भी काफ़ी ज़्यादा इससे फ़ायदा मिलता है। Last but not the least, जो आखिरी चीज़ आपको इसमें चाहिए यानी पांचवी चीज़ चाहिए वो है अदरक यानी जिंजर। अदरक के अंदर एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो कि आपके चेस्ट के कंजेशन को दूर करती हैं, आपके चेस्ट के अंदर जो इन्फेक्शन हो जाता है उसको दूर करती हैं, आपके फेफड़ों के अंदर सूजन जो आ जाती है उसको कम करने का काम करती हैं, आपकी सांस की नालियों को सूद करती हैं, आपके चेस्ट के अंदर जो बलगम जमा होता है उस बलगम को साफ करने का काम करती हैं और खांसी, ज़ुकाम, साइनोसाइटिस जैसी अलग अलग तरह की रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स को ठीक करने में भी आपको काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको चाहिए एक चौथाई टीस्पून काली मिर्च का पाउडर, एक चौथाई टीस्पून आपको चाहिए काला नमक, एक टीस्पून आपको चाहिए अजवाइन, चार टीस्पून आपको चाहिए कसा हुआ अदरक और चार पाँच आप ले लीजिए छोटी इलायची और इस इलायची के आप बीज निकाल के रख लीजिए, उसका छिलका आपको इस्तेमाल नहीं करना है। इन सभी चीज़ों को, पाँचों चीज़ों को आप आपस में अच्छी तरीके से मिला लीजिए और उसके बाद आप लीजिए पाँच टेबल स्पून गुड़। इस पाँच टेबल स्पून गुड़ को आप एक नॉन स्टिक कढ़ाई के अंदर डालिए और उसके अंदर थोड़ा सा आप जो है वो पानी डाल दीजिए ताकि ये चिपके ना कढ़ाई में। इसको आप एक सिम आंच पे यानी धीमी आंच पे गैस के ऊपर रख दीजिए और जब ये आपका गुड़ पिघल जाए तो इसके अंदर आपको डालनी है ये सारी चीज़ें जो आपने अभी आपस में मिलाई थी। ये जो गुड़ है आपका दोस्तों, इसको ज़्यादा आपको नहीं पकाना है क्योंकि ज़्यादा अगर आप पका देंगे, इसको जला देंगे तो ये कड़वा हो जाएगा और आपको टेस्ट में बहुत बुरा लगेगा। इसलिए बिल्कुल हल्का सा जब वो पिघलना शुरू हो जाए तो तभी आपको ये सारी चीज़ें डाल देनी है और डालने के बाद सिर्फ एक से दो मिनट इसको आपको पकाना है। अगेन ये ध्यान रखना है कि आपकी आंच जो है वो सिम रहनी चाहिए और गुड़ जो है वो जलना नहीं चाहिए। अच्छी तरीके से इसको आप पका लीजिए और उसके बाद इसको आप एक कांच के जार के अंदर निकाल के रख लीजिए। इस नुस्खे को आपको लेना है आधा चम्मच सुबह और आधा चम्मच रात को सोते समय। सुबह में आप इसको किसी भी टाइम ले सकते हैं, लेकिन रात को आप इसको सोते टाइम ही लें और जब भी इसको आप लें तो हमेशा गर्म पानी से इस्तेमाल करें। इसको लेने के बाद आपको कोई ठंडी चीज़ या कोई खट्टी चीज़ इस्तेमाल नहीं करनी है और इसके साथ स्मोकिंग वगैरह का भी आपको परहेज़ रखना है। अगर आपको ज़्यादा खांसी कभी आ रही है तो आप इसको एस ओ एस भी ले सकते हैं, यानी जब ज़रूरत हो तब भी ले सकते हैं। इसको लेने से विद इन टेन मिनट्स आपकी खांसी जो है वो कम होनी शुरू हो जाएगी। और अगर आपको क्रॉनिक कफ रहती है, पुरानी खांसी है, तो आप इसको तीन से लेकर सात दिन तक इस्तेमाल कीजिए। तीन से सात दिन में आपको काफ़ी ज़्यादा आराम आपकी खांसी में मिल जाएगा। अगर खांसी बहुत ही ज़्यादा पुरानी है या बहुत ही ज़्यादा शिद्दत के साथ आपको होती है तो आप इसको सात दिन से ज़्यादा भी ले सकते हैं। इक्कीस दिन या फिर एक महीना तक भी आप इसको आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई नुकसान इससे आपको नहीं होगा। दोस्तों, ये नुस्खा जो मैंने आज आपको बताया है, ये आप चाहें तो बच्चों को भी दे सकते हैं, लेकिन 10 साल से छोटे बच्चों को इसको आपको नहीं देना है। 10 साल से लेके 16 साल तक के जितने बच्चे होते हैं उनको अगर आप इसे देना चाहते हैं तो आपको डोज आधी कर देनी है, यानी आधी चम्मच की जगह आपको एक चौथाई चम्मच बच्चों को देना है, चम्मच यानी टीस्पून। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और ये नुस्खा जो आज मैंने आपको बताया ये आपकी खांसी को दूर करने में आपकी काफ़ी ज़्यादा मदद करेगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे सबके साथ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब भी कीजिए। मैं डॉक्टर सलीम आपसे फिर मिलूंगा एक नई वीडियो में एक बहुत ही बढ़िया रेमेडी के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.